नमस्कार, navi classes में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज मैं आपके लिए UNIT-11 लेकर आई हूँ BSHF 101 की। आप लोग बहुत बार बार आपके मैसेज आते रहते हैं कि नेक्स्ट यूनिट डालिए, तो मुझे जैसे ही टाइम मिलता है, जैसे ही कंटेंट कंप्लीट होता है एक यूनिट का, मैं तुरंत आपके लिए अपलोड कर देती हूँ। तो आप परेशान ना हो, एग्जाम से पहले मैं आपका आराम से सारा सिलेबस कवर करवा दूंगी। तो चलिए बिना देरी किए करते हैं 11 यूनिट को start. So let's start the discussion from the very first question, which is the situation of social exclusion in which some people or the groups of people one socially rejected, discriminated against and sometimes subjected to physical violence is. कि सामाजिक बहिष्कार की स्थिति में जिसमें कुछ लोगों या लोगों के समूह को सामाजिक रूप से अस्वीकार कर दिया जाता है, उनके साथ भेदभाव किया जाता है और कभी-कभी शारीरिक हिंसा के अधीन किया जाता है, उसे क्या कहते हैं? चार विकल्प आपके पास है। ऑप्शन ए सोशलाइजेशन यानी समाजीकरण, option B is marginalisation, option C Sanskritization and option D is none of the above. तो इसका सही जवाब जो है वो है आपका ऑप्शन बी मार्जिनलाइजेशन। मार्जिनलाइजेशन वो सिचुएशन होती है जहां जो भी लोअर कास्ट या ट्राइबल पीपल है उनको उनके अधिकारों से वंचित रखा जाता है और उनके साथ वायलेंस भी होती है। तो आपको याद, ये याद रखना है कि मार्जिनलाइजेशन क्या होता है। Next question is a 24 hour free telephone dial service Childline was initiated in 1998 by the. इसमें आपको बताना है कि 1998 में 24 घंटे की जो मुफ्त टेलीफोन डायल सेवा थी चाइल्डलाइन, वो किस मंत्रालय ने शुरू की थी? चार विकल्प आपके पास है। Option A is ministry of social justice and empowerment, सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय। Option B is ministry of corporate affairs, corporate मंत्रालय मामलों का मंत्रालय। Option C is ministry of human affairs, मानव मामलों का मंत्रालय। या option D ministry of human resources development, मानव संसाधन विकास मंत्रालय। तो सो, जो इसका सही जवाब है वो है आपका विकल्प A, ministry of social justice and empowerment, कि सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय जो है उसने 1998 में 24 hours free Childline service start की थी। Question number third is the Juvenile Justice Act 1986 was launched to, कि इसमें आपको बताना है कि किशोर न्याय अधिनियम जो था 1986 का वो शुरू किया गया था किस पर्पज से। Option A is to provide uniform pattern of justice to the juveniles throughout the length and breadth of the country, कि पूरे देश में किशोर को एक समान पैटर्न प्रदान करने के लिए। Option B is to make provision for the protection and rehabilitation of neglected children, उपेक्षित बच्चों के संरक्षण और पुनर्वास का प्रावधान के लिए। Option C is ensure that legally no child is lodged in jail और डिटेन्ड इन पुलिस लॉकअप, कि यह सुनिश्चित करने के लिए कि कानूनी रूप से कोई बच्चा जेल में दर्ज, जेल में उसको बंद नहीं किया जाएगा, लॉकअप में बंद नहीं किया जाएगा। Option D is all the above, कि उपरोक्त जो सभी हैं वो जब वो सभी ऑप्शंस जो हैं वो सही है। तो इसका सही जवाब जो है वो है आपका विकल्प D, all the above are right, कि सारी ही चीजें जुवेनाइल जस्टिस एक्ट जो था किशोर न्याय अधिनियम, ये इन्हीं सभी पर्पस को फुलफिल करने के लिए ये शुरू किया गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फोर क्या है? In which of the following five year plans persons with disability are defined as those suffering from four type of disabilities which are visual, locomotor, hearing and speech and mental disabilities. इसमें आपको बताना है कि निम्नलिखित में से कौन सा पंचवर्षीय योजना थी, कौन सी जो विकलांग व्यक्तियों को चार प्रकार के विकलांगों के रूप में परिभाषित करती है, और जो वो चार प्रकार कौन से हैं? दृश्य, लोकोमोटर, सुनवाई और भाषण और मानसिक विकलांगता। तो सही जवाब इसका आपको सिलेक्ट करना है। चार फाइव ईयर प्लान्स के नाम मैंने आपको दिए हैं, second five year plan, fifth, seventh या फिर टेंथ। तो ये हुआ था आपका टेंथ फाइव ईयर प्लान में, जो कि आपका ऑप्शन डी है। टेंथ फाइव ईयर प्लान जो है वो ये 2002 से 2007 तक था। तो इसी के अंतर्गत जो है जो डिसेबिलिटीज है उनको चार कैटेगरीज में बांटा गया था। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number five, which statement is incorrect regarding the treatment of disabled persons. विकलांग व्यक्तियों के इलाज के संबंध में इनमें से कौन सा कथन गलत है? मतलब आपको ऐसा कथन चुनना है जो सही नहीं है। Option A is it is important to understand that the disabled persons are like others with their own dreams and aspirations. कि यह समझना हमारे लिए महत्वपूर्ण है कि विकलांग व्यक्ति अपने सपने और आकांक्षाओं के साथ दूसरों की तरह रहते हैं। Option B is they do not have a right to lead their life with dignity, कि उनके, उन्हें गरिमा के साथ अपने जीवन का नेतृत्व करने का अधिकार नहीं है। Option C is they are treated as a burden on society, कि उन्हें समाज पर बोझ के रूप में माना जाता है। Option D is we need to be sensitized while interacting with them to appreciate their special needs, abilities and potential for meaningful existence, कि हमें सार्थक अस्तित्व के लिए उनकी विशेष आवश्यकताओं, क्षमताओं और क्षमता की सराहना के लिए उनके साथ बातचीत करते समय संवेदी होने की आवश्यकता है। तो देखिए, और जो बाकी ऑप्शंस थे वो बिल्कुल राइट थे कि जो डिसेबल्ड पर्सन है वो हमें उनकी ज़रूरतों को समझना भी चाहिए, हाँ उनको उनके अधिकार जो है वो मिलने चाहिए, उनको बर्डन वैसे हमें समझना नहीं चाहिए, लेकिन सोसाइटी उनको एज अ बर्डन लेती है। तो ये सी ऑप्शन भी इसका ये था कि इसके फेवर में था। तो एक अगेंस्ट ऑप्शन जो सिलेक्ट करना था आपका वो है आपका option B, which was they do not have a right to live their life with dignity, कि उनको उनका हम जीवन यापन जो है वो अच्छे से नहीं करने देते हैं, उन्हें ताने मारते हैं, उन्हें गरिमा के साथ उनके जीवन नेतृत्व करने का अधिकार हम नहीं देते हैं। और वी, अ, लेकिन हमें ऐसा बिल्कुल नहीं करना चाहिए, उन्हें भी अपने जीवन जीने का सही अधिकार होना चाहिए। Question number six is the plight of orphan and delinquent children is that, कि अनाथ और अपराधी बच्चों की दुर्दशा यह है कि They neglected by the society and usually struggle in order to eke out a living, कि वे समाज द्वारा उपेक्षित है और आमतौर पर जीवित रहने के लिए संघर्ष करते रहते हैं। Option B is many of them include red rag pickers, luggage lifters और अदर पेटी ट्रेडर्स, कि उनमें से कई जो बच्चे हैं वो चीर बनाने वाले, सामान उठाने वाले या अन्य छोटे व्यापारी उनके में शामिल हैं। Option C is both A and B are right and option D is neither A nor B is right. तो करेक्ट आंसर जो हो जाएगा वो है आपका option C, both A and B are right, कि जो ऑर्फन है, जो अनाथ बच्चे हैं और जो किसी आपराधिक मामलों में वो पकड़े गए हैं, उन बच्चों की दुर्दशा, उनकी क्या दुर्दशा होती है कि समाज के द्वारा उनका अच्छे से उन्हें ट्रीट नहीं किया जाता है और वो रैग पिकिंग का काम करते हैं या फिर ऐसे ही कुछ लगेज उठाने का काम करते हैं या छोटे मोटे जो काम है उनमें उनको एंगेज कर दिया जाता है। तो इसके both A and B are right answers. बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ। Question number seven is pick out the incorrect statement regarding the patriarchal society. It is the society in which, आपको इसमें बताना है कि जो पैट्रियार्कल सोसाइटी होती है यानी कि पितृसत्तात्मक जो समाज होता है उसके बारे में क्या गलत जो है वो ऑप्शन है। तो कि ये ऐसी सोसाइटी होती है, ऐसा समाज होता है। ऑप्शन ए, जहां पर फादर और the eldest male is the head of the family, कि परिवार का मुखिया जो है होता है वो या तो पिता होता है या जो भी फैमिली में बड़ा पुरुष जो होगा, सीनियर जो होगा वो हेड होगा। Option B is the descent is traced through the male line, कि जो भी है उसको कि एक के बाद जो नेक्स्ट मुखिया बनेगा या जो रिस्पेक्टेबल पर्सन होगा वो मेल लाइन से ही, पुरुष ही होता है। Option C is widowed women are well treated and being made the head of the family family कि जो विधवा औरतें होती हैं उनके साथ बहुत अच्छा व्यवहार होता है और उन्हें परिवार का मुखिया चुन दिया जाता है। Option D is well widow women are greatly marginalized because of the gender and the alienation from their families, कि जो विधवा औरतें होती हैं उनके साथ अच्छे व्यवहार नहीं होता है और ना ही उन्हें फैमिली में रिस्पेक्ट मिलती है, ना ही उन्हें मतलब कि पुरुष के बराबर जो है हक मिलता है। तो सही जवाब इसका जो है वो है आपका ऑप्शन सी कि widow women are well treated and being made the head of the family. ऐसा नहीं होता है पेट्रियार्कल सोसाइटी में, क्योंकि इसमें क्या होता है कि जो भी विधवा होती है उसके साथ अच्छा व्यवहार नहीं किया जाता है। तो ऑप्शन सी जो है वो इनकरेक्ट स्टेटमेंट थी पैट्रियार्कल सोसाइटी के रिगार्डिंग, वही आपको पिक करनी थी। Question number eight is the condition for women in distress can be improved by, कि इसमें आपको बताना है कि जो भी कोई महिलाएं हैं जो संकटग्रस्त हैं उनकी स्थिति में सुधार करने के लिए क्या किया जा सकता है। चार विकल्प हैं आपके पास कि creating relevant literacy and vocational training, प्रासंगिक साक्षरता और व्यावसायिक प्रशिक्षण देना। Option B is by providing legal protection counselling, कानूनी सुरक्षा और परामर्श प्रदान करना। Option C is gender sensitization and making short stay homes for them, कि लिंग संवेदीकरण करना और उनके लिए जो जिनके पास घर नहीं है, जब तक उनके पास कोई परमानेंट स्टे नहीं हो जाता तब तक उनके लिए शॉर्ट स्टे होम्स क्रिएट किए जाएं।
Option D is all the above are right answer. तो करेक्ट आंसर जो है वो है आपका option D, all the above are right, कि जो भी महिलाएं हैं जो संकटग्रस्त स्थिति में है उनके सुधार के लिए हम ये सब कार्य कर सकते हैं। Question number 9 is the scheduled caste people were discriminated against by the high caste because of the. इसमें आपको बताना है कि अनुसूचित जाति के लोगों के कारण उच्च जातियों द्वारा भेदभाव किस वजह से, किस आधार पर किया जाता है। Option A concept of purity and pollution, शुद्धता और प्रदूषण की अवधारणा। Option B is the type of work they are forced to do, वे किस प्रकार के काम करने के लिए मजबूर थे। Option C is religious grounds पर, धर्म के आधार पर, या option D all the above, उपरोक्त सभी। तो देखिए इसका आंसर वेरी क्लियर है, it is option D all the above, कि शेड्यूल्ड कास्ट जो पीपल हैं उनके साथ हम किस वजह से भेदभाव करते हैं। एक तो कि ये हमारी परंपरा चली आ रही है, ये रिलीजियस ग्राउंड भी बन गया है और ये हमारी एक धारणा भी बन गई है और उनके लिए हमने काम भी अलग से बांट दिए हैं। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 10 is Nanduram classifies the constitutional provision into three broad categories. कि नंदूराम जो है इन्होंने संवादिक, संवैधानिक प्रावधान को तीन व्यापक श्रेणियों में वर्गीकृत किया है। निम्नलिखित में से कौन से उनके वर्गीकृत श्रेणी नहीं है? कि तीन जो है वो उनकी ही कैटेगरीज है, एक कोई और है तो आपको वो पिक करना है जो उनकी कैटेगरी नहीं है। चार विकल्प हैं आपके पास। Option A is safeguarding representation of scheduled castes in educational institutions, कि शैक्षिक संस्थानों में अनुसूचित जातियों का प्रतिनिधित्व सुरक्षित करना। Option B is prohibiting discrimination और सोशल एंड रिलीजियस डिसेबिलिटीज, कि भेदभाव या सामाजिक और धार्मिक विकलांगों को रोकना। Option C is providing grants in aid and other facilities for constructing houses, digging wells etcetera, मकान बनाने, कुआं खोदने इत्यादि के लिए अनुदान सहा-, या सहायता प्रदान करना और अन्य सुविधाएं प्रदान करना। Option D is provision to justify higher caste people and legitimize their claim of superiority on religious grounds, कि उच्च जाति के लोगों को न्यायोचित ठहराने और धार्मिक आधार पर श्रेष्ठता के उनके दावे को वैध करने का प्रावधान। तो सही जवाब जो है इसका वो है आपका ऑप्शन डी, क्योंकि ये जो है ये नंदूराम के अकॉर्डिंग ये कोई क्लासिफिकेशन का लेवल नहीं था, ऑप्शन डी जो दिया गया था। बाकी सभी जो थे ऑप्शन ए, बी और सी वो नंदूराम की वो थी कैटेगरीज थी जो उन्होंने डिवाइड की थी। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number 11। The chief mission of the welfare centres for denotified tribes is. इसमें आपको बताना है कि जनजातियों के कल्याण केंद्रों का मुख्य मिशन क्या है। Option A is to protect them from being identified as criminals, कि यह उन्हें अपराधी के रूप में पहचानने से बचाना। Option B is to show that they are somehow not more और less criminal than the rest of the people, कि यह दिखाने की कि वे बाकी लोगों की तुलना में कम या ज्यादा अपराधी नहीं है।
Option C socio economic upliftment of these tribes, इन जनजातियों के सामाजिक आर्थिक उत्थान। Option D is to revise the list for scheduled caste and scheduled tribes, अनुसूचित जाति और जनजातियों की सूची को संशोधित करने के लिए। तो सही जवाब जो है वो है आपका ऑप्शन सी कि ये जो जनजातियाँ हैं इनके सा-, सामाजिक और आर्थिक, अ, अपलिफ्टमेंट के लिए, उत्थान के लिए जो, अ, वेलफेयर सेंटर्स खोले गए थे। Question number 12 is the immoral traffic prevention act lays down punishment for, कि अनैतिक, अ, यातायात रोकथाम नियम जो है उसके लिए दंडित किया जाता है। ऑप्शन ए कि किस चीज के लिए? ऑप्शन ए आपको दिया गया है कीपिंग अ ब्रॉदल और allowing premises to be used as a brothel, कि वेश्यालय रखने या परिसर को वेश्यालय के रूप में उपयोग करने की अनुमति देना। Option B is carrying on prostitution in और in the vicinity of the public places, सार्वजनिक संस्थानों के आसपास या आसपास वेश्यावृत्ति पर ले जाना। Option C is detaining a person whose prostitution is carried on, कि एक ऐसे व्यक्ति को हिरासत में लेना जहाँ वेश्यावृत्ति होती है। या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर जो है वो है आपका ऑप्शन डी, उपरोक्त सभी जो है वो इमोरल ट्रैफिक एक्ट की, उसके तहत आते हैं, प्रिवेंशन एक्ट के तहत, और इन सभी के लिए उसमें सजा का प्रावधान है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Question number 13 is, in January 1953 Kaka Kalelkar commission was constituted to, इसमें आपको बताना है कि जनवरी 1953 में काका कालेलकर आयोग का गठन किया गया था। ऑप्शन किस चीज के लिए? To identify the criteria and to prepare list of OBCs, कि मानदंड की पहचान करने के लिए और ओबीसी की सूची तैयार करने के लिए। Option B is to develop a composite index of backwardness, पिछड़ेपन का एक समग्र सूचकांक विकसित करने के लिए। Option C is to help distressed women by establishing shelter homes for them, उन की जो भी ऐसी महिलाएँ हैं, व्यथित जो महिलाएँ हैं, उनकी मदद करने के लिए उनके लिए आश्रय गृह स्थापित करना। Option D is to provide economic assistance to the self employment of disabled people, विकलांग लोगों को स्वरोजगार के लिए आर्थिक सहायता प्रदान करने के लिए। तो सही जवाब जो इसका है वो है आपका ऑप्शन ए। तो कि जो काला काका कालेलकर कमीशन जो था वो किस लिए कॉन्स्टिट्यूट गया, किया गया था कि वो मानदंडों की पहचान करे, क्राइटेरिया को आइडेंटिफाई करे और उसी हिसाब से ओबीसीज की लिस्ट तैयार करे। और आपको ये एक चीज और बता देती हूँ कि उन्नीस सौ उनासी में यानी कि 1979 में सामाजिक, शैक्षणिक और आर्थिक संकेतों से मिलकर पिछड़ेपन का एक समग्र सूचकांक विकसित करने के लिए मंडल आयोग की स्थापना की गई थी। तो इसके लिए तो देखिए मंडल आयोग था, जो मैंने आपको एक और ऑप्शन दिया था ना, option number 2, option B जो था आपके पास, तो कंपोजिट इंडेक्स ऑफ बैकवर्डनेस का अगर क्वेश्चन आता है तो वो तो था मंडल कमीशन के अंडर। काका कालेलकर कालेलकर जो कमीशन है इसके अंडर क्या था कि सिर्फ क्राइटेरिया आइडेंटिफाई करना और एक ओबीसी की लिस्ट प्रिपेयर करना। बढ़ते क्वेश्चन नंबर 14 की तरफ। A scheduled tribe is one which has been, कि अनुसूचित जनजाति वह है जो option A spread out in two or more states, कि जो दो या दो से अधिक राज्यों में फैली हो। Option B is always in the need of provision of special, uh, special provisions, कि जो हमेशा विशेष प्रावधानों की आवश्यकता में रहती है। Option C is which is given a place in the schedule for the concerned state by the president, कि राष्ट्रपति द्वारा संबंधित राज्य की अनुसूची में जिसे जगह मिली हो, या option D none of the above, इनमें से कोई नहीं। तो सही जवाब जो इसका है वो है आपका ऑप्शन सी, कि शेड्यूल्ड ट्राइब वो ट्राइब होती है, वो जनजाति होती है जिसको प्रेसिडेंट से परमिशन मिली होती है कि किसी भी जो स्टेट की जो अनुसूचित जनजाति की लिस्ट है उसमें वो शामिल होती है। बढ़ते हैं इस यूनिट के लास्ट क्वेश्चन की तरफ, which is question number 15। Who among the following constituted the Bahishkrit Hitakarini Sabha. इसमें आपको बताना है कि निम्नलिखित में से किसने बहिष्कृत हितकारिणी सभा का गठन किया था। तो चार विकल्प आपके पास हैं, चार सोशल रिफॉर्मर्स के नाम आपको दिए गए हैं। ऑप्शन ए है Jyotiba Phule, option B is B R Ambedkar, option C is Ramabai and option D is Tarabai. तो सही जवाब जो है वो है आपका option B, which is doctor B R Ambedkar. Doctor Bhimrao Ambedkar ji जो थे इन्होंने ही बहिष्कृत हितकारिणी सभा का गठन किया था। Video. Stay connected with our channel and keep sharing the videos with your friends also. And if you have yet not subscribed the channel, so don't forget to subscribe it. Thank you.